Press the bell icon on the YouTube app and never.
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है India is Bharat पे। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए बहुत इंटरेस्टिंग और एक दमदार वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें आप देखेंगे Bharat की बेटी और सुप्रीम कोर्ट की दबंग वकील नाज़िया इलाही खान जी का दमदार और बेबाक इंटरव्यू जो कि वो देंगी pakistan के मशहूर यूट्यूबर Anam Sheikh को। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा, तो इसे अंत तक देखें और चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लेटेस्ट इंपॉर्टेंट और नॉलेजेबल वीडियोस लाते रहें। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय Bharat.
एक इलेक्शन के, जम्मू कश्मीर के इलेक्शन के माहौल में भारतीय जनता पार्टी के सर पर ठेकरा और नारियल फोड़ने का, का की पूरी तैयारी कांग्रेस ने और फारूक अब्दुल्ला की पार्टी ने किया हुआ था और बार-बार कह रहे थे कि ये जो आतंकवादी है इंजीनियर राशिद, ये एक्चुअली में एक साइलेंट सपोर्टर है भारतीय जनता पार्टी का। हमने बहुत कन्विंस करने की कोशिश की, हमने बहुत सारे एग्जाम्पल्स और प्रूफ्स रखे, लेकिन क्योंकि उनको ये प्रोपेगेंडा बनाना था। अब देखिए, हाथ कंगन को आरसी किया, पढ़े लिखे को फारसी किया। आज जब इंजीनियर राशिद का भतीजा शेख खुर्शीद जब 370 को फिर से वहां पर लगाने के लिए बैनर लेकर के खड़ा हुआ, तो उसका समर्थन किसने किया, उसका सपोर्ट किसने किया? फारूक अब्दुल्ला की पार्टी ने और कांग्रेस ने समर्थन किया। और भारतीय जनता पार्टी के जितने भी विधायक वहां पर थे वो उसके हाथ से वो बैनर खींच रहे थे, वो लेने की कोशिश कर रहे थे और लिए भी, ताकि वो एक प्रूफ बन सके लॉ एंड ऑर्डर के लिए कि किस हिसाब से वो विधानसभा के अंदर एक आतंकी हमला करने के चक्कर में लगा हुआ था 370 के नाम पर। अब बात आती है कि आखिर इंजीनियर राशिद के का भतीजा शेख खुर्शीद जब मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली बन करके जम्मू एंड कश्मीर के विधानसभा में एंटर किया है, तो अचानक से पहले ही सत्र में, विधानसभा के पहले ही सत्र में ऐसी क्या मुसीबत आन पड़ी या ऐसा कौन सा हिडन एजेंडा आन पड़ा कि उसने पहले ही सत्र में एक बैनर दिखा दिया और जिसमें कह दिया कि भाई 370 और 35 ए दोबारा लागू होना चाहिए। और क्या ऐसी मुसीबत आन पड़ी और ऐसा क्या हिडन एजेंडा था जो फारूक अब्दुल्ला की पार्टी के सभी विधायक और कांग्रेस के जो भी 4-5 विधायक हैं उन्होंने एक आतंकी इंजीनियर राशिद के भतीजे का समर्थन किया। अब बात यहां से स्टार्ट होती है। बात यहां से स्टार्ट ये होती है कि चेहरा बदल जाने से फितरत कभी नहीं बदलती है। आप अपने लहजे को अगर बदल सक, बदल देते हैं, लेकिन आपके मोटिव कभी नहीं बदलते हैं। आज अगर मैं इंग्लिश में आपके साथ बात करूं तो क्या मेरे मेरे बात मेरे जवाब देने का जो way of deliver delivery of speech है वो क्या चेंज हो जाएगा? कभी नहीं होगा। नाजिया का हमेशा से एक अग्रेसिव नेचर रहा है और नाजिया जितनी भी कोशिश कर ले वो अग्रेसिव नेचर नहीं चेंज हो सकता है, क्योंकि ये बाय बर्थ है, ये पैदाइशी मुझे मिला है। नाजिया का अगर एक बॉसी नेचर है तो वो नाजिया जितनी भी, मैं कोट पैंट टाई पहनती हूँ तो भी ये बॉसी नेचर रहता है, मैं सलवार जंपर पहनती हूँ तो भी ये बॉसी नेचर रहता है, मैं साड़ी पहनती हूँ तो भी ये बॉसी नेचर रहता है। और लोगों को समझ में आ जाता है मेरे मेरे चलने फिरने के अंदाज से कि भाई साड़ी और बिंदी में है लेकिन है नेचर बॉसी, इसका बॉसी नेचर है। तो उसी तरीके से हालांकि उसी तरीके से उमर अब्दुल्ला जब आ, उनकी पार्टी जीती थी और भारी बहुमत में उन्होंने सीटें जीती और उसके बाद जीतने के बाद और, और काउंटिंग के बाद जब पहला उन्होंने मीडिया इंटरेक्शन किया था तो उमर अब्दुल्ला ने साफ लफ्जों में कहा था कि 370 पर अब कोई बात नहीं होगी, जो एब्रोगेट हो गया सो हो गया, अब हम 370 पे कोई बात नहीं करेंगे। इवन उमर अब्दुल्ला ने अपने स्टेटमेंट में ये भी कहा था कि वो नरेंद्र मोदी जी के, के नेतृत्व में कश्मीर को और डेवलप करने की बात करें। अब बात आती है कि जिस इंसान को हत्या, रेप, नरसंहार ये सब करने की आदत हो चुकी हो बचपन से, वो वो कैसे छोड़ सकता है? आज 77 साल से pakistan को जिन्ना ने नफरत करने के लिए बनाया, pakistan नफरत कर रहा है। कभी Bharat में Bharat के हिंदुओं से काफिर बोल करके नफरत करता है, कभी ईरान से नफरत करता है और कभी अफगानिस्तान से ये कहता है कि ये लोग मेरे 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 pakistan में घुस गए, इनको भगाओ, कुत्ते बिल्ली की तरह धक्के मार करके भगाओ। हालांकि ईरान भी मुसलमान है, अफगानिस्तान भी मुसलमान है, तालिबान भी मुसलमान है, इसराइल भी यहू, बनी इसराइल है, यहूदी है, तो हमारे अल कुरान में भी बनी इसराइल का जिक्र है। तो जब एक एक आ, मतलब बीज होती है, जैसे pakistan की बीज नफरत से बोई गई है, तो आज तक pakistan नफरत ही कर रहा है, कभी काफिर के नाम पर, कभी यहूदी के नाम पर, कभी शिया के नाम पर, कभी कभी बरेलवी के नाम पर, कभी क्रिश्चियन के नाम पर, कभी सिख के नाम पर, पर वो नफरत कर रहा है। तो उसी तरीके से फारूक अब्दुल्ला और उमर अब्दुल्ला को आदत पड़ चुकी है जैश ए मोहम्मद, लश्कर तैयबा, यासीन मलिक, आतंकवादी, pakistan का समर्थन, उनको आदत लग चुकी है, उनको उनको उनकी फितरत में शामिल हो चुका है। जब हम एक नाइन्टीज के ईरा में जाते हैं अनम, तो हम देखते हैं कि फारूक उमर फारूक अब्दुल्ला जब वहां के चीफ मिनिस्टर बन करके बैठे थे, तो वहां पर जब एयरफोर्स की हत्या होती थी ये कह करके कि वो कश, कश्मीरी पंडित हैं, तो वो वजीर डिस्को बोल करके एक जश्न मनाया करते थे फारूक अब्दुल्ला। जब वहां पर बेटियों का जेनोसाइड होता था तो वो गोल्फ खेला करते थे। जब वहां पर हिंद कश्मीरी पंडितों की बेटियों को लूटा जाता था माले गनीमत समझ करके, तो फारूक अब्दुल्ला वहां पर जश्न जश्न का इंतजाम किया करते थे। तो ये फारूक अब्दुल्ला के नस नस में बसा हुआ है। आतंकवाद के साथ उठना, बैठना, खाना, पीना और कहीं ना कहीं एक आतंकवादियों के चप्पल जूते को साफ करके अपनी लीडरशिप को और अपने सत्ता को और अपने पावर को बनाए रखना, ये फारूक अब्दुल्ला को आदत पड़ चुकी है। और उमर अब्दुल्ला ने ये बचपन से अपने अब्बा जान से सीखा है। बचपन से मैंने अपनी अम्मा से ह्यूमैनिटी सीखी, मैंने अपनी अम्मा से सीखा कि सारे धर्मों की इज्जत करनी चाहिए, मैंने अपनी अम्मा से सीखा कि मुझे खाना भी बनाना आना चाहिए, मुझे घर के काम भी आने चाहिए, मुझे पढ़ाई भी करनी है और मुझे आगे चल करके एक जिम्मेदार माँ भी बनना है। तो मैं वो बनी। अब किसी की माएँ सिखाती हैं, आओ बैठो चुगली करते हैं, फलाने की बहू ने ऐसा कर दिया, फलाने की बहन ने वैसा कर दिया, फलाने की लड़की बहुत टाइट जीन्स पहन करके गई थी। अब किसी की अम्मा सिखाती है कि नहीं मेरी मेरी बेटी को चांद पे जाना है, अगर वो चांद पे नहीं पहुंचती तो कम से कम पायलट तो बनी जाती है। तो ये आपकी अपब्रिंगिंग पर डिपेंड करता है। जो उमर अब्दुल्ला ने अपने अब्बा जान से क्या सीखा कि कैसे यासिन मलिक के साथ दोस्ती की जाती है, कैसे लश्कर तैयबा के साथ दोस्ती की जाती है, कैसे हिंदुओं का नरसंहार किया जाता है, कैसे दूसरों को मार काट करके काफिर बोल करके उनको बेघर और और दर बदर किया जाता है। तो ये उमर अब्दुल्ला ने बचपन से सीखा। और देखिए, इतनी चिकनी चुपड़ी बातें करने के बावजूद भी जो नेचर था वो उमर अब्दुल्ला का आज दिखाई दे दिया। हालांकि दो दिन के इतने बड़े घमासान के बावजूद भी उमर अब्दुल्ला का एक भी बयान नहीं आया है कि जो हुआ वो गलत हुआ, वो उसको कंडम करते हैं और इस पर वो कानूनी कार्रवाई करते हैं। अब थर्ड जो पॉइंट है अनम, वो बहुत इंपॉर्टेंट और वैल्यूएबल पॉइंट है। वैल्यूएबल पॉइंट इसलिए है कि 370 जब तक वहां पर जम्मू एंड कश्मीर में था तब तक हमारे Bharat के संविधान, लॉ एंड ऑर्डर वहां पर नहीं माने जाते थे, नहीं माने जाते थे। वो एक सेपरेट स्टेट बन करके था, ठीक है, जो स्टेटहुड जिसको होता है वो नहीं था। तो वहां पर क्या होता था कि ज्यादातर जैसे बेटियों का रेप हो गया तो zero FIR, unknown FIR हो गया, किसी के घर लूट लिए गए, अननोन एफआईआर, जीरो एफआईआर हो गया, किसी की आबरू लूट ली गई, जीरो एफआईआर हो गया, या जैसे पहले जैश ए मोहम्मद जो वहां पर और लश्कर तैयबा वहां पर pakistan के आतंकवादी ग्रुप जब वहां पर होते थे तो नंबर लगा करके वो लोग रेप किया करते थे कश्मीरी पंडित की बेटियों का, तो उस पर कोई एफआईआर नहीं होता था, कुछ भी नहीं होता था। उसके बाद क्या हुआ है कि अब जब से 370 एब्रोगेशन हुआ, 35 ए हटा, अब वहां पर तो संविधान चल रहा है, अब वहां पर तो लॉ एंड ऑर्डर चल रहा है। अब जब लॉ एंड ऑर्डर चल रहा है तो अब अगर कोई लड़की खड़ी होकर के कहती है कि इसने मुझे गलत नजरों से देखा, चलो भाई इसको अरेस्ट करो, इसने मेरी आबरू लूटी, चलो भाई इसको अरेस्ट करो, इसने बम मारा, चलो भाई इसको अरेस्ट करो, इसने टायर जलाया, चलो भाई इसको अरेस्ट करो, इसने पत्थरबाजी की, चलो भाई इसको अरेस्ट करो, तो वो भी एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम फारूक अब्दुल्ला और उमर अब्दुल्ला के सामने और कांग्रेस के सामने आ रहा है, क्योंकि जीत तो वो गए हैं फारूक अब्दुल्ला, कांग्रेस तो खैर जीती ही नहीं, वो तो दूर दूर तक नहीं, चार पांच सीटें ही सिर्फ आई हैं, लेकिन फारूक अब्दुल्ला अब जीत तो गए हैं, लेकिन उस, उस सत्ता को, उस पावर को बचाने के लिए तो उनको तो ये आतंकी संगठन दोस्त तो दोबारा चाहिए, तो इसलिए 370 को दोबारा लगाने के लिए वो लोग बहुत उत्तेजित हो रहे हैं।
दोस्तों आशा करता हूँ कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह नाज़िया इलाही खान जी का दमदार और बेबाक रिएक्शन आपको काफी पसंद आएगा, जहां पे आपने देखा Nazia khan जी ने पूरे विपक्ष को, खासकर हम कश्मीर की बात करें तो ओमर अब्दुल्ला जो वहां के चीफ मिनिस्टर हैं, उनको पूरी तरह से एक्सपोज करके रख दिया। तो वीडियो अगर आपको पसंद आई है इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें और अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और एक बार फिर चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपको लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और दमदार वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय Bharat.